नमश्कार दोस्तों, मैं आपकी अपनी रेखा और आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे विशे पर जो अक्सर लोगों के मन में उठता है घर में कबूतर का आना क्या शुब होता है या अशुब? आए जानते हैं इस विशे से जुड़े कुछ रोचक तथे और मानेताएं कबूतर को लेकर विभिन संस्कृतियों में मानेताएं कई संस्कृतियों में कबूतर को शान्ती और प्रेम का प्रतीक माना जाता है कुछ धर्मों में कबूतर को पवित्र पक्षी माना जाता है इतिहास में कबूतरों को संदेश वाहक के रूप में इस्तमाल किया जाता था घर में कबूतर का आना शुब या अशुब इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए हमें विभिन द्रिश्ची कोनों पर विचार करना होगा। कुछ धर्मों में माना जाता है कि कबूतर का आना शुब होता है और यह देवी देवताओं का आशिरवाद माना जाता है। वास्तु शास्त्र के अनुसार कबूतर का घर में घौसला बनाना शुब नहीं माना जाता। लोक मानेताओं के अनुसार कबूतर का घर में आना अशुब संकेत हो सकता है जैसे कि किसी बुरी खबर का आना या घर में कोई बिमारी का होना। विज्ञान क्या कहता है? विज्ञान के अनुसार कबूतरों का घर में आना आम तोर पर इसलिए होता है क्योंकि उन्हें वहां भोजन या सुरक्षित जगह मिल जाती है. यह किसी विशेश शुब या अशुब संकेट का प्रतीक नहीं होता. घर में कबूतर का आना शुब या अशुब है यह पूरी तरह से व्यक्तिगत मानेताओं पर निर्भर करता है. यदि आप कबूतरों को देखकर परिशान होते हैं तो आप उन्हें धीरे से घर से बाहर निकाल सकते हैं. अंत में अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले हमारे चैनल मजेस्टिक मंतरास को भी सब्सक्राइब करें धन्यवाद